प्ली अपाट्मेंट सबने क्या सोर मता रखा है उपर सुनियो तुम्हारे घर महमान आने की वज़े से हम वहाँ भी नहीं जा सकते और खेलने के लिए नोबिता का घर बहुत छोटा है मुझे पता है क्या हमारे पास कुछ ऐसा नहीं जो हम यहां कर सकते हैं हाँ, अरे हाँ, डोरे मौन क्या तुम सुनियो की नकल उतार सकते हो ठीक है, अब मैं बिल्कुल सुनियो की तरह बोल कर दिखाऊंगा आज मैं बहुत खोश हूँ और मेरे पास एक निया वीडियो गेम भी आया है और मेरे पापा की कंपनी बहुत बड़ी है मैं इछ तरा से मूऊ कभी नहीं बनाता, समझे तुम लोग और अब मैं नो बिता की तरह बोल कर दिखाऊंगा प्लीस दोरे मौन, मुझे वो क्या चेतें दो आज, प्लीस दोरे मौन मैं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करता हूँ, दोरे मौन अब किस की तरह बोलो? शिजुका की तरह बोलो क्या? लेकिन अब तो तुम्हारी बारी है ना जियान सुनियो तुम बताओ किस की बारी है जियान ये शिजुका मॉम आप मुझे बहुत काम देती रहती है मुझे खेलना भी है, मैं क्या सबजियां ही बेचता रहूंगा बहुत अच्छे अरे ये तो मेरी नगल दी आप उस सब नहीं बच्छोगे बच्छाओ सबसे कितनी बार कहना पड़ेगा, जोर मत बच्छाओ ये मैंने पूरी पड़ी फिर मिलते हैं दोस्तों ओके बाई अच्छे तो फिर मिलेंगे अगर हमारे पास खेलनी की जगे होती तो कितना मज़ा आता ना जियान सुनो हाँ मॉम क्या आप मुझे काम के लिए बुला रही है यहाँ पर सारा सामान ठीक से रखो समझ गए तुम आप भी बस काम ही करवाती रहती है मुझे क्या काहा ठीक है मैं अभी करता हूँ मॉम ऐसा कोई रूम हो जहां हम अपना काम कर सके अरे सुनियो तुम इस वक्त क्यों खा रहे हो यह बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है ऐसी जगे जहां हमें कोई भी रोके डोके नहीं शिजुका यहां आओ किचन में तुम्हारे जरूरत है अच्छा ठीक है मामा ऐसी जगे जो सिर्फ बच्चों के लिए हो अच्छा तो यह बात है नो बिता ठीक है मैं कोशिश करता हूँ तुम्हारे पास ऐसी कोई चीज है? मेरे पास एक नया गाजट है अपाटमेंट ट्री क्योंकि एक नया गाजट है इसलिए मुझे इसकी बारे में कुछ नहीं पता मुझे ज़रा एक किताब पढ़ने दो बीच पोने के दस मिनिट में ही अपार्टमेंट भी उप जाएगा क्या ये सच में दस मिनिट में तयार हो जाएगा? अरे वाँ ये तो बढ़ने लगा दस मिनिट पूरे हो गए लेकिन ही अपार्टमेंट जैसा नहीं है ये तो कोई गुफा लगती है हाँ तुमने सही कहा नोबिता अंदर तो बहुत अंधीरा है त्यान से जाना नोबिता इसमें लिखा है कि इसके अंदर कमरे भी बने हुए है किस तरहा के? इसमें लिखा है कि वो कमरे पेर की जड़ों से बने होंगे अच्छा, तो हमें जड़ी ढूड़नी चाहिए, मैं ढूड़ना शुरू करता हूँ लेकिन ख्यान से नो बता वाउ, यहां तो काफी धन्दा है, बहुत मज़ा आएगा, बढ़िया है तुम्हें कुछ मिला? हम सब लोग यहां आराम से खेल सकते हैं, है न? अरे वाँ, बारिश तो रुख गई है खेलने की एक बड़ी अजगे मिली है शिजुका क्या सच में? तुम जितना शोर करके खेलना चाहते हो, खेल सकते हो क्या सच में? तुम सब अपने काम की चीज़ ले आना ठीक है? ठीक है, हम समच गए क्या सब लोग आ रहे हैं? हाँ, वो लोग जल्दी आ जाएंगे मुझे प्यानो और एक दो चीज़े और चाहिए, डुरिमोन ठीक है, मौल लाइट इस काज़ट की मदब से हम तीजो को छोटा करके वहाँ ले जा सकते हैं मुझे सिर्फ यही चीज़े अपने साथ ले जानी है, और कुछ नहीं जुरिमोन शिजुका, कहीं जियान गाना तो नहीं गाने वाला है क्या कहा तुमने? कुछ नहीं देखो, मैं भी अपने साथ आमान ले आया हूँ क्या तुम यह सब ले जाओगे? हाँ, बस थोड़ा ही तो है, ज्यादा थोड़ी है तो दोस्तों, अब तुम यहां अपनी अपनी जगा पसंद कर लो फिर मैं तुम सब का साहान दे दूँगा देख लाइक नोबिता, यह है तुम्हारा बिस्तर और साथ में तुम्हारी अलमारी भी है शुक्रिया दोरे मौन बाकी चीज़े बात में दूँगा और बाकी चीज़ों को बात में बढ़ा करूँगा, बाई तुम्हारा शुक्रिया, अब मैं प्यानों बजा सकती हूँ, जितना चाहूँ अरे, तुमने तो अभी से गाना शुरू कर दिया जियान आज यहां खोई मुझसे नहीं बच पाएगा अरे, वाह, यहां पर टीवी कितना साफ आ रहा है लेकिन मुझे एंटेना लगाने में बहुत परिशानी हुई हो, सब कुछ ठीक हो गया, सब लोग बहुत खुश है नोबिता, दोरे मॉन कहां हो तुम दोनों, कहां हो नोबिता, हाँ, यह कहा जाया पहले तो यहां पर नहीं था यह नोबिता, दोरे मॉन यह वास दो, अरे यह तु मॉम है क्या तुम भी नहीं लगता कि हम सब को रात को घर जाना चाहिए हाँ, मेरी मॉम भी परिशान हो रही होंगी तो फिर चलते हैं फिर मिलेंगे हाँ, कल मिलेंगे ओके, कल मिलते है नोबिता, ठीक है, बाई बाई ठीक है, मैं इन्पजार करूँगा ये क्या? डोरेमान क्या बात है नोबिता? अब हम कहां खेलने जाएंगे, किसने किया होगा ये सब? अरे ये क्या, इसमें तो लिखा है कि अपार्मेंट्री एक्टिस के लिए ही था और वो चीजे जो हमने इसमें चोड़ी थी वो तो जमीन के नीचे ही होंगी सब लोग आते ही होंगे, अब हम क्या करें डोरेमान? जमीन को खोदना पड़ेगा तुम्हारा क्या मतलब है? देखो मेरा टीवी और बाकी सब चीजें खराब नहीं होने चाहिए मुझे अपना कैजियों के बहुत प्यारा है मेरे प्यार को कुछ नहीं होना चाहिए अरे बताए